Praise the Lord. आज का वचन सुनने के लिए प्रेज द लॉर्ड। अभी अभी हमने प्रभु भोज लिया है और हमने प्रभु भोज की कीमत को समझा है। हालेलुया। उस धार्मिकता को समझा है हमने, वो धार्मिकता जो यीशु ने क्रूस पर हमको दी। हालेलुया। Bible कहती है, वचन कहता है कि हमें उसकी धार्मिकता के साथ चलना है। इसलिए उसकी धार्मिकता क्या है? हालेलुया। उसकी धार्मिकता क्या है और उसकी धार्मिकता के हम, में हमें किस तरीके से जीवन जीना है। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। एक वचन निकालेंगे जल्दी से, मत्ती पांच उनतीस और तीस। बहुत प्यारा वचन है, आपने बहुत बार सुना होगा, लेकिन आज इस वचन को मैं आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा और आपसे रूबरू कराऊंगा इस वचन को। हालेलुया। ये वचन कई लोग जानते तो हैं लेकिन समझते नहीं हैं। आज मैं इसको समझाऊंगा। मत्ती पांच उनतीस का तीस, उनतीस और तीस मैं आपके लिए पढ़ता हूं, उसके बाद मेरी बहन पढ़ेंगी। यदि तेरी दाहिनी आंख तुझसे पाप करवाए तो उसे निकाल कर दूर फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यही उत्तम है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो, इसकी अपेक्षा कि तेरा सारा शरीर नरक में डाला जाए। यदि तेरा दाहिना हाथ तुझसे पाप कराए तो उसे काट कर फेंक दे, दूर फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यही उत्तम है कि तेरा एक अंग नाश हो जाए, अपेक्षा इसके कि सारा शरीर नरक में डाला जाए। हालेलुया। ये चेतावनी है। हालेलुया। और किसके लिए? ये बहुत गलत फहमी है लोगों को कि अविश्वासियों के लिए नहीं है, ये विश्वासियों के लिए है। ये चेतावनी किसके लिए? लोग समझते हैं हमने बपतिस्मा ले लिया, चर्च आते हैं, दान दशांश देते हैं, हम स्वर्ग के अधिकारी हो गए। उसने लिखा हुआ है, यदि तेरी एक आंख तुझसे पाप कराए, आपका एक अंग आपसे पाप कराए, शैतान आपको बहकाता है। Hallelujah, praise the Lord. शैतान हमसे डिफरेंट तरीके से पाप करवा लेता है और हमको पता ही नहीं लगता है। Praise the Lord. कभी कभी हमें ऐसा गुण, गुण कौन देता है? परमेश्वर। कला कौन देता है? परमेश्वर। कभी कभी हमारे ऐसे गुण इतने ज्यादा अच्छे हो जाते हैं कि हम उन गुणों को जब अपने जीवन में प्रस्तुत करते हैं और कहीं ना कहीं उसके द्वारा हमारे अंदर स्वार्थ आता है, कहीं ना कहीं हमारे अंदर उसके अंदर घमंड आ जाता है और हम पाप कर बैठते हैं। Praise the Lord. हमें बहुत जरूरी है कि हम जांचें, हम अपने आप को हर पल समझें कि कहीं हमसे कोई पाप तो नहीं हो रहा है, कहीं हमसे कोई पाप तो नहीं हो रहा है। हमारी आंख जो देख रही है, क्या वो सही विचार के अनुसार चल रही है?
Praise the Lord. हमें अपने आप को बहुत ही बहुत ही ईमानदारी से अपने आप को जांचना है, अपने से झूठ नहीं बोलना है। मैं आपको सच कह रहा हूं, हम कभी-कभी अपने से झूठ बोलते हैं कि नहीं मैं तो अच्छी जिंदगी जी रहा हूं। Praise the Lord. मैं आपको हमेशा कहता हूं कि रात को सोते समय कम से कम 10 मिनट आप प्रार्थना करिए और जांचिए कि आज आपने दिन में क्या किया है, किस तरीके का आपने जीवन जिया है। कि आज जो आपने जीवन जिया है, चाहे आपका धंधा हो, चाहे आपका बिजनेस हो, चाहे आपका कुछ भी काम हो, क्या आपने वचन के अनुसार अपने जीवन को बिता रहे हैं? चाहे आपके घर में हो, आप घर में रिश्ते निभा रहे हैं अपने, अपने प-, पिता के संग, अपने पा-, मम्मी के संग, अपनी बहन के साथ, पत्नी के संग, बेटे के संग, बेटी के संग, क्या जो रिश्ता निभा रहे हैं, क्या वो सही वचन के अनुसार चल रहे हैं? Praise the Lord. बहुत जरूरी है, क्योंकि कोई ऐसी चीजें हैं, कई ऐसी चीजें शैतान हमसे करवाता है जिसे हम पाप नहीं समझते, हम अपने स्वभाव का अंग समझते। अगर आपकी संगति आपसे पाप कराती है, संगति छोड़ दीजिए। अगर आपका स्वभाव आपसे पाप कराता है, स्वभाव को छोड़ दीजिए। अगर आपका स्वभाव आपके, आपके अंदर स्वार्थ पैदा करता है, अगर आपकी खूबसूरती आपसे पाप करवाती है, मत लगाइए मेकअप। अगर आप समझते हैं कि आपकी खूबसूरती की वजह से कोई आपके लिए कोई ठोकर का कारण बनता है, नहीं, मेरी वजह से किसी को ठोकर नहीं लगनी चाहिए। क्यों चुना है परमेश्वर ने हमें? पता है आपको परमेश्वर ने क्यों चुना आपको? यीशु मसीह ने क्यों बचाया आपको? पता है आपको? यीशु ने हमें इसलिए बचाया ताकि हम लोगों के लिए आशीष का कारण बने। हमें लोगों के लिए आशीष का कारण बनना है। Praise the Lord. उत्पत्ति बारह का तीन जो एक प्रतिज्ञा दी है इब्राहिम को परमेश्वर ने, जो तुझे आशीष देगा उसको मैं आशीष दूंगा, और जो तुझे श्राप दूंगा देगा उसको मैं श्राप दूंगा। ये पूरी Bible का आधार है, आप देख लीजिए। जो तुझे आशीष देगा उसे मैं आशीष दूंगा, और जो तुझे श्राप देगा उसे मैं श्राप दूंगा। हम कौन हैं? इब्राहिम के वंश के हैं। इब्राहिम की सारी आशीषें हमारी हैं। इसलिए हम किस लिए जन्मे हैं? ताकि हम लोगों के लिए आशीष का कारण बने। हमें किसी के लिए ठोकर का कारण नहीं बनना है। हमारे स्वभाव से, हमारे बोलचाल से, हमारी संगति से, Praise the Lord. नहीं, अगर हम बिजनेसमैन हैं और हमारे पास कोई काम करते हैं, दस आदमी काम करते हैं, और हम अपने बॉसपन से, अपने मालिक के एक रुतबे से हम किसी का अगर शोषण करते हैं, अगर हम किसी को दबाते हैं तो पाप करते हैं, पाप करते हैं।
पाप करते हैं ब्रदर। अगर आप ऑफिस में ऑफिस के फोन को अपने घर के फोन की तरह यूज करते हैं तो आप पाप करते हैं। अगर आपके ऑफिस ने आपको फोन दिया है कि आप ऑफिस का काम करिए और आप उससे घर का काम कर रहे हैं तो आप पाप करते हैं। आप नहीं जानते, हम समझते हैं हमारा अधिकार है, लेकिन नहीं, एक एक चीज परमेश्वर देखता है। हालेलुया। क्यों देखता है परमेश्वर? ताकि परमेश्वर आपको सिद्ध करना चाहता है। मत्ती पांच का अड़तालीस क्या कहता है? जैसा मैं सिद्ध हूं वैसे तुम भी सिद्ध बनो। Praise the Lord. हम उसके पुत्र हैं, हम उसकी पुत्रियां हैं। आप नहीं जानते कि आप परमेश्वर के लिए क्या हैं। हमारे अंदर छोटा सा भी पाप हमको परमेश्वर से दूर कर सकता है। आप जानते हैं? आप जानते हैं? हाजिरा जो कि इब्राहिम की दासी थी, जो मिस्र से आई थी, उस देश से नहीं लेकर आया था इब्राहिम अपने संग, उस उस समय नहीं थी। परमेश्वर नहीं चाहता था कि इब्राहिम मिस्र में जाए। जब अकाल पड़ा, बार उत्पत्ति बारहवां में आप देखेंगे कि इब्राहिम मिस्र को गया और क्या लाया वहां से? हाजिरा लेकर आया। Praise the Lord. सोलहवें अध्याय में अगर हम देखते हैं, देखिए हाजिरा को परमेश्वर ने मौका दिया। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. सोलहवां अध्याय हम देखेंगे, सोलह का चार पांच छह। हालेलुया, जेनेसिस उत्पत्ति सोलह चार पांच छह। देखिए आप कि किस तरीके से हाजिरा को परमेश्वर ने मौका दिया, हाजिरा को परमेश्वर ने चुना कि वो इब्राहिम की पत्नी बन सके, वो इब्राहिम के संग संबंध बना सके। हालेलुया। और उसने क्या किया? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. बोलिए भाई।
वह हाजिरा के पास गया और वह गर्भवती हुई।
हाँ हाँ, क्यों गया? क्योंकि सारा के बच्चा नहीं हो रहा था। कनान देश में दस साल वो रह रहे थे। उस समय कनान देश में तकरीबन दस साल उनको, इब्राहिम को और सारा को रहते हुए हो गए थे, लेकिन उनके बच्चा नहीं हो रहा था। अध्याय पंद्रह पढ़ेंगे तो अध्याय पंद्रह में चार और पांच में आप देखेंगे कि परमेश्वर ने इब्राहिम के संग वाचा बांधी थी कि जितने तू चांद सितारे देख रहा है उतना तेरा वंश होगा। लेकिन सोलहवें अध्याय में हम देखते हैं कि जैसे ही दस साल हुए और सारा ने कहा कि देखो भाई, मुझसे तो तुम्हारा बच्चा हो नहीं रहा है, और ये जो दासी है तुम इसको अपना लो पत्नी के रूप में और ये तुमसे बच्चा पैदा करेगी, इस, इससे तुम बच्चा पैदा करो। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। तो इब्राहिम ने सारा की बात मान ली, जो कि गलत था, लेकिन उसने मान ली और वो सारा के पास गया। चौथा अध्याय पढ़िए।
चौथा,
जब उसने जाना कि वह गर्भवती है, तब वह अपनी स्वामिनी को तुच्छ दृष्टि से देखने लगी।
हाँ हाँ, हालेलुया। देखिए, अगर आपकी एक आंख पाप करवाए तो उस आंख को निकाल के फेंक दो। हालेलुया। क्या था हाजिरा के पास जो सारा के पास नहीं था? सारा समझ, आपका हाजिरा समझते थे कि मैं देखो गर्भवती हो गई हूं और ये मालकिन मेरी जो अस्सी साल की है कुछ नहीं कर पाई है, कुछ नहीं कर पाई, मैं हूं। Praise the Lord. क्या आया उसके अंदर? घमंड, तुच्छ जानने लगी वो। मेरी बहन, मेरे भाई, अगर आपके पास कुछ काबिलियत है, अगर आपके पास कुछ है और उसकी वजह से आप किसी को तुच्छ जानते हैं तो पाप करते हैं, आप पाप करते हैं। Praise the Lord. गर्भ का वो आशीष किसके द्वारा था? परमेश्वर की ओर से था। क्या मैं और आप दे सकते हैं? कोई औरत कह सकती है कि मैं मां बनूंगी? नहीं। किसने दिया? परमेश्वर ने दिया। लेकिन उसने सारा को तुच्छ जाना। हम जो परमेश्वर के हैं, हम जो मसीह हैं, हम जब विश्वासी हैं, हम जब यीशु मसीह में चुने गए हैं, तो सबसे बड़ा हमारा स्वभाव क्या होना चाहिए? दीनता। धन्य है जो मन का दीन है, क्योंकि वही स्वर्ग का अधिकारी होगा। अगर हमारे अंदर दीनता नहीं है, अगर हमारे अंदर प्रेम नहीं है, प्रभु कहता है मैं प्रेम हूं, परमेश्वर कहता है मैं पह-, मैं प्रेम हूं। पहला यूहन्ना चार का सोलह कि परमेश्वर प्रेम है। जो प्रेम में बना रहता है परमेश्वर उसमें बना रहता है। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है मेरे भाई, तो परमेश्वर आपके अंदर नहीं है। Praise the Lord. यहां पर क्या किया? यहां पर हाजिरा ने सारा को तुच्छ दृष्टि से देखा और वो गिर गई। क्या लिखा हुआ? पांचवा दोबारा पढ़ो बेटा।
जब उसने जाना कि वह गर्भवती है, तब वह अपनी स्वामिनी को तुच्छ दृष्टि से देखने लगी।
हाँ हाँ, आगे।
जब सारै ने अब्राहम से कहा, जो मुझ पर उपद्रव हुआ वह तेरे ही सिर पर हो।
हालेलुया। देखिए मैं आपको बताऊं, परमेश्वर कभी नहीं चाहता है कि हम किसी को तुच्छ जाने, कभी नहीं, कभी नहीं। मत्ती अठारह का दस निकालिए, मैथ्यू एटीन टेन। Bible क्या कहती है? अगर हम किसी को तुच्छ जानते हैं तो उसके स्वर्गदूत परमेश्वर के सामने मुंह बाए खड़े रहते हैं, मुंह उठा के खड़े रहते हैं अगर हम किसी को तुच्छ जानते हैं। पढ़िए बेटा मत्ती अठारह का दस पढ़िए जल्दी से।
देखो, तुम इन छोटों में से किसी को तुच्छ न जानना, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि स्वर्ग में उनके दूत मेरे स्वर्गीय पिता का मुंह सदा देखते हैं।
हाँ, आमीन।
जो छोटा आदमी है, जो मजदूर आदमी है, जो आपके नीचे काम करता है, हो सकता है आपके, आपके रहमो करम पर पड़ रहा हो, आप उसे पैसा दे रहे हैं, हो सकता है आपका पड़ोसी हो, हो सकता है आपका काम वाली हो, हो सकता है आपका जमादार हो, कोई भी हो, अगर आप उसे तुच्छ जानेंगे तो उसके दूत परमेश्वर का मुंह देखते हैं कि क्या हो रहा है मेरे भाई के संग, मेरे जिसके पास मैं हूं उसके संग क्या हो रहा है। Praise the Lord. और न्याय के समय आपका न्याय होगा, न्याय के दिन। तो हाजिरा ने क्या किया? उसने तुच्छ जाना। किस चीज पर तुच्छ जाना? उसने कुछ किया? वो कोई बच्चा पैदा कर सकती थी? Praise the Lord. प्रभु कहता है कि तू क्यों घमंड करता है, तेरे पास है क्या? तू क्या अपने बाल को काला या सफेद कर सकता है? क्या तू अपनी उम्र को पांच मिनट बढ़ा सकता है, घटा सकता है? Praise the Lord. अगर हम मत्ती छह का पच्चीस से तैंतीस के बीच में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैं क्या कर सकता हूं, मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूं, मेरे पास कुछ भी नहीं है। Praise the Lord. तो हमें क्या करना चाहिए? धन्यवाद। Praise the Lord. सबसे बड़ी चीज क्या है? धन्यवाद। हाजिरा ने धन्यवाद नहीं कहा। जैसे ही वो मां बनी, जैसे ही इब्राहिम का वंश, जैसे ही इब्राहिम का बीज उसके अंदर आया, उसने धन्यवाद नहीं कहा, उसने तुच्छ जाना। यानी कि वो आशीष, उसने आशीष खो दिया परमेश्वर का, और सारा ने उसे निकाल दिया। कभी भी मेरे भाई मेरी बहन, हम किसी को भी तुच्छ दृष्टि से नहीं देखें, क्योंकि मेरा पिता जो है, मेरा परमेश्वर है, जिस तरीके से आप उसकी चुनी हुई संतान है, उसी तरह वो भी उसकी चुनी हुई संतान है। इसलिए Bible का जो वचन है मरकुस बारह का इकतीस कहता है कि अपने समान अपने पड़ोसी से प्रेम करो। और आपका पड़ोसी कौन है? जो आपको दिखता है, जो आपके पास रहता है वो आपका पड़ोसी नहीं है, जो आपको दिखता है वो आपका पड़ोसी है। Praise the Lord. जहां आप काम करते हैं उनके लिए प्रार्थना करिए, आप देखिए परमेश्वर आपको कैसी उन्नति देगा। इसलिए वो कहता है यदि तेरी आंख पाप करवाए, हाजिरा की आंख जो है उससे पाप करवा रही थी। हाजिरा की आंख कैसे पाप करा रही थी? क्योंकि हाजिरा अपनी कोख के बच्चे को देख रही थी और उसकी मरी हुई हालत को देख रही थी। Praise the Lord. हाजिरा वो चीज नहीं देख पा रही थी कि परमेश्वर ने उस परमेश्वर ने सारा के जीवन में प्रतिज्ञा का फल लाने वाला है। वो वो हाजिरा नहीं देख पा रही थी कि इब्राहिम और सारा से एक वंश पैदा होगा। वो उस वंश को नहीं देख पा रही थी, वो उस समय उसकी मरी हुई हालत को देख रही थी और अपने गर्भ को देख रही थी और घमंड कर रही थी।
हम गलती करते हैं बहुत बार, बहुत बार हमसे गलती होती है। हम दूसरों को अपनी आंखों से देखते हैं, शरीर की आंखों से देखते हैं और नापने की कोशिश करते हैं। नापते हैं उसकी बोलचाल से, उसके बैठने के अंदाज से, उसकी घर की स्थिति से, जहां वो रहता है, उसके अनपढ़ स्वभाव से कि वो पढ़ा लिखा नहीं है, हम पढ़े लिखे हैं। नहीं नहीं मेरी बहन, मेरे भाई, कभी भी हमारे अंदर ये स्वभाव नहीं आना चाहिए। हम एक ही परिवार हैं, हम मसीह में एक परिवार हैं। Praise the Lord. तो कभी भी हमारे अंदर यह नहीं आना चाहिए कि मैं बड़े घर में रहता हूँ, वो छोटे घर में रहता है, मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ, वो कम पढ़ा लिखा है, मेरे पास ज़्यादा पैसा है, उसके पास कम पैसा है। नहीं, कभी नहीं, कभी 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 नहीं। ये विचार हमें अशुद्ध कर देता है। ये विचार परमेश्वर को पसंद नहीं है। नीति वचन 6 अगर पढ़ेंगे, 17, 18, 19, तो उसमें लिखा हुआ है कि घम परमेश्वर सात चीजों से घृणा करता है, उसमें से एक है घमंड से चढ़ी हुई आंखें। हाजिरा के पास, हाजिरा घमंडी हो गई थी, उसके पास घमंड आ गया था और वो सारा को तुच्छ समझने लगी थी। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. एक और शख्स है जो मैं आपको इनकी मुलाकात कराऊंगा, राहेल। राहेल कौन थी पता आपको? कितने लोग राहेल के बारे में जानते हैं? याकूब की बीवी। Praise the Lord. अच्छा, पहली बीवी थी, दूसरी बीवी थी? है? दूसरी। पहली कौन थी? लिया। Praise the Lord, hallelujah. लेकिन शायद, लेकिन प्यार उसने पहले राहेल से किया था। हालेलुया। अब क्या हुआ, आप सब जानते हैं उस कहानी को। अगर हम पढ़ेंगे 31वां अध्याय पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि राहेल जब याकूब के संग हारान से आई, हारान से वहां से निकली, लाबान के पास से निकली, लाबान उसका पिता था, और इक्कीस साल, बीस साल तकरीबन याकूब ने मेहनत की। 7 साल राहेल के लिए, 7 साल लिया के लिए और 6 साल उसने अपने लिए, तो 20 साल तकरीबन उसने मेहनत की और 20 साल के बाद वो वहां से निकला। लेकिन वो छुप के निकला, लाबान से छुप के निकला। और यहां पर क्या हुआ कि जो राहेल थी, देखिए एक राहेल चुनी हुई थी, परमेश्वर की चुनी हुई थी, उससे 2 बच्चे पैदा हुए। कौन कौन से बच्चे पैदा हुए राहेल से? 2 बच्चे। कौन से 2 बच्चे पैदा हुए राहेल से? जल्दी बताइए। हैं? याकूब तो उसका पति था। इतना आपको बिन्यामीन और और यूसुफ।
Hallelujah, praise the Lord. तो दो बच्चे पैदा हुए थे उससे, बिन्यामीन और यूसुफ। लेकिन राहेल चुनी हुई थी, लेकिन वो अपने घर से जब निकली तो गृह देवताओं को लेकर आई। और लाबान जो था वो याकूब को पकड़ने वाला था, वो भेड़ों का ऊन कुतरवाने के लिए गया हुआ था। और इस बीच याकूब अपने बच्चों को लेकर और अपनी बीवियों को लेकर और भेड़ बकरियां जो उसे दी गई थी वो सब लेकर वहां से चला आया। जैसे लाबान को पता लगा उसने उसका पीछा किया और उसको पकड़ लिया। अब उसके पास था नहीं कि मैं क्या करूं। उसने कहा कि मेरा गृह देवता को आप लोग चोरी करके लाए हो, इसलिए मैं आपको पकड़ने के लिए आया हूं। याकूब बहुत नाराज हो गया। याकूब ने कहा कि मैं कोई गृह देवता लेकर नहीं आया हूं भाई, मैं अपनी दोनों बीवियां लेकर आया हूं, अपने बच्चे लेकर आया हूं, और जो तूने मुझे भेड़ बकरियां दी थी उनको लेकर आया हूं, मैंने कोई गलती नहीं की है। लेकिन उसने कहा तुमने किया है। हालेलुया। अब देखिए इकतीस का तैंतीस चौंतीस पढ़िए।
यह सुनकर लाबान याकूब और लिया और दोनों दासियों के तंबुओं में गया और कुछ न मिला।
हाँ
तब लिया के तंबू में से निकलकर राहेल के तंबू में गया।
हाँ,
राहेल तो गृह देवताओं को ऊंट की काठी में रख के उन पर बैठी थी। ला,
राहेल गृह देवताओं को ऊंट की काठी में रखकर उसके ऊपर बैठी थी। जब ये जो लाबान उसके तंबू में आया तो ऊंट पर बैठी थी। हालेलुया। क्या कहा उसने, सुनिए।
लाबान ने उसके सारे तंबू में टटोलने पर भी उन्हें न पाया।
हम्म
राहेल ने अपने पिता से कहा, हे मेरे प्रभु, इससे अप्रसन्न न हो कि मैं तेरे सामने नहीं उठी, क्योंकि मैं मासिक धर्म से हूँ।
हम्म हम्म हम्म
अतः उसे ढूंढने पर भी गृह देवता उसको न मिले।
नहीं मिले। हालेलुया। अब देखिए राहेल चुनी हुई थी, लेकिन गृह देवता क्यों लेकर आई? परमेश्वर का मैं चुना हुआ हूं, लेकिन फिर भी मेरा ध्यान घर संसार की संपत्ति पर रहता है। क्यों रहता है? हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। क्यों रहता है? हमारा ध्यान हमारे धंधे पर क्यों रहता है? आप देखिए इस दृष्टांत को जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि राहेल ने परमेश्वर पर विश्वास नहीं किया, उसने गृह देवताओं का विश्वास किया। क्यों किया आपको बताता हूं। उस समय की जो व्यवस्था थी, गृह देवता क्यों लेकर आई वो? क्योंकि जिसके पास जिस जाति के गृह देवता होते थे वो उसका वारिस होता था। हेलो, समझ रहे हैं आप? लाबान की दोनों बेटियां थी, तो लाबान की जो जाति थी उसका जो गृह देवता था वो इस ये प्रदर्शित करता है, वो ये बताता है कि अगर उसके पास गृह देवता है तो यानी कि वो उस जाति की वारिस है और उस जाति की अगवा है, अगवा है। उन्नीसवां पढ़िए, उन्नीसवां, तैतीसवां का उन्नीसवां, इकतीस का उन्नीसवां।
लाबान अपनी भेड़ों का ऊन कतरने के लिए चला गया था और राहेल अपने पिता के गृह देवताओं को चुरा ले गई।
चुरा लेकर आ गई वो।
क्यों? क्योंकि वो ये बताते थे कि जिसके पास गृह देवता हो गए वो उस जाति का अगुवा होगा, जिसके पास गृह देवता होंगे वो उस जाति की यानी कि वसीयत, उसकी जायदाद में उसका हिस्सा है। कभी भी वो अपने बच्चे को भी भेजेगी, बच्चे को भेजेगी गृह देवता लेकर कि ये गृह देवता देखो, तो उसको हिस्सा देना पड़ेगा। उस समय का ये था प्रमाण। आज तो वो होते हैं ना, पेपर्स होते हैं, आपने स्टैंपिंग पेपर्स वगैरह होते हैं। उस समय ये था कि गृह देवता अगर आपके पास है तो आप जायदाद में हिस्सेदार हैं। तो वो लेकर आई थी, यानी कि वो क्या बता रही है कि उसे परमेश्वर पर विश्वास नहीं था, उसकी जायदाद जो उसके पास थी उस पर उसका निगाह थी। हेलो, कितनी बड़ी गलती करते हैं हम लोग। यहां परमेश्वर है जिसने याकूब के संग वाचा बांधी थी और याकूब को बचाया था, याकूब को आशीष दिया था, लेकिन राहेल उस चीज को नहीं समझ पाई। राहेल को उसके गृह देवता, उसकी आंखों में पाप आया उसके पैसों को देखकर। Praise the Lord. Hello, वो अपने उस आशीष को भूल गई जो परमेश्वर ने उसको दिया था, याकूब के रूप में, दो बच्चों के रूप में, परमेश्वर की प्रतिज्ञा के रूप में, उस आशीष को भूल गई वो, लेकिन उस गृह देवता पर उसकी नजर पड़ी। हम वचनों से दूर होते हैं, क्यों? क्योंकि संसार हमें बहुत प्यारा होता है, हम संसार को नहीं भूल पाते। हमारा धंधा हमारे लिए पहले, धंधे के कागज ले लो भैया, धंधे की चाबी ले लो भैया, नौकरी देख लो, नौकरी है कि नहीं है, उसके बाद प्रभु है। नहीं मेरे भाई, नो। अगर हमारे लिए पहला प्रभु नहीं है, आप सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं जो राहेल ने की थी। राहेल ने उन देवी देवताओं को, उन गृह देवताओं को छुपा लिया अपने सामने, अपने पास, और वो समझ रहे थे कि यह मेरी ताकत है। लेकिन परमेश्वर हमारी ताकत है, परमेश्वर हमारा बल है, हमारा बल परमेश्वर है। ठीक है आप नौकरी करिए, ठीक है आप धंधा करिए, लेकिन धंधा आपके लिए पहला नहीं होना चाहिए, नौकरी आपके लिए पहला नहीं होना चाहिए, पहला प्यार आपके लिए प्रभु होना चाहिए। हमारा पहला प्यार कौन होना चाहिए? प्रभु, जिसने हमें बचाया है, जिसने हमें आशीष दी है, जिसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दिया है ताकि हम आशीष पाएं और सुख पाएं। Praise the Lord. राहेल इस चीज को नहीं समझ रही थी। और आप देखिए कि क्या होता है जब आप परमेश्वर से दूर होते हैं तो श्राप आपके ऊपर आता है, संकट आपके ऊपर आता है। आप देखिए इस स्थिति में याकूब परमेश्वर का चुना हुआ था, याकूब का नाम इज़राइल रखा परमेश्वर ने, चुना हुआ था। राहेल बहुत आशीषित थी, उसको उसको परमेश्वर ने चुना हुआ था, लेकिन जहां वो परमेश्वर से दूर हुई श्राप आया। इसी का बत्तीस पढ़िए, इकतीस का बत्तीस।
जेनेसिस इकतीस का बत्तीस।
जिस किसी के पास तू अपने देवताओं को पाए वह जीवित न बचेगा।
यानी कि याकूब कह रहा है लाबान से कि मेरे पास कोई देवता नहीं है, और अगर मेरे कुटुंब में से जिनको मैं लेकर आया हूं, अगर किसी के पास भी तू गृह देवता पाएगा तो वो जान से मार, मार दिया जाएगा, वो बचेगा नहीं। यानी क्या किया, क्या किया? याकूब ने श्राप दिया। याकूब ने क्या दिया? श्राप दिया। और उसको नहीं पता है कि याकूब को कि वो श्राप अपनी ही बीवी को दे रहा है। उसको नहीं पता है कि वो श्राप अपनी उस बीवी को दे रहा है जिसको बहुत प्यार करता है, जिसके लिए उसने आधी जिंदगी बिता दी। हेलो, जब परमेश्वर आपसे दूर होता है मेरे भाई मेरी बहन, तो आपकी बुद्धि काम नहीं करती है। जब परमेश्वर दूर होता है तो शैतान काम करता है, और शैतान आपसे, आपके मुंह से उगलवाता है, और आप श्राप में आ जाते हैं, आप बंधन में आ जाते हैं। राहेल बंधन में आ गई, श्राप में आ गई। Praise the Lord. और अगर आप Bible पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा जैसे ही वो बैतलहम के लिए आ रही थी, रास्ते में मर गई। राहेल रास्ते में मर गई। श्राप, उसने श्राप दिया था कि अगर उसने किया है, किसी ने भी गृह देवता रखे तो मर जाए। Praise the Lord. आप इस चीज को समझिए। आप अगर मसीह बनकर इन चीजों की कीमत को नहीं समझेंगे, आप अपने आशीष को खो देंगे। आपके मुंह से क्या निकलता है क्या नहीं निकलता, इसकी बहुत वैल्यू है। आप क्या बोलते हैं इसकी बहुत वैल्यू है। आपके मुंह के शब्दों को वो पकड़ता है शैतान। इसलिए Bible कहती है कि तेरे जीभ में मृत्यु और जीवन दोनों है। जो जिसका उपयोग करना चाहता है वैसा फल प्राप्त करेगा। याकूब के द्वारा याकूब ने श्राप दिया और राहेल मर गई। और उसके बाद क्या हुआ देखिए आप, ये गृह देवता लेके चले गए शेकेम। एक शेकेम नगर था। एसाव आया मिलने के लिए, एसाव के साथ नहीं गए, शेकेम गए वहां पर। और वहां पर शेकेम का जो राजकुमार था उसको इसकी जो बेटी थी दीना, वो भाग गई। दीना भाग गई। वो शेकेम का राजकुमार क्या थे? वो गैर यहूदी थे, उनका खतना नहीं हुआ था, वो परमेश्वर के चुने हुए नहीं थे। जब हम परमेश्वर से दूर होते हैं ना, तो हम इसी, इसी तरीके से हम भटक जाते हैं।
जब हम परमेश्वर की वाचा से दूर हो जाते हैं, जब हम परमेश्वर के वचनों पे नहीं चलते हैं, जब हम परमेश्वर के अनुग्रह से दूर होते हैं, आप ऐसे लोगों के बीच में आ जाते हैं जहां पर आपको आशीष नहीं मिलता, जहां पर आपके ऊपर बंधन आता है, जहां पर आपके ऊपर श्राप आता है, जहां पर आप दूर हो जाते हैं। और हुआ यही कि जो शेकेम का राजकुमार था, शेकेम, उसका नाम शेकेम था, शकेम, शकेम, उसको दीना भा गई और वो प्यार करने लगा। और एक दिन ऐसा हुआ कि उसने मिलकर उसका बलात्कार कर दिया। ये सारे जो भाई थे, ग्यारह भाई, बारह भाई थे, वो गए हुए थे घूमने के लिए। और जब आए तो याकूब ने उनको बताया कि ऐसा ऐसा हुआ है। Praise the Lord. और हुआ क्या कि इनके मन में द्वंद्व हुआ, इनके मन में आक्रोश आया, इनके मन में नफरत आई। वो गोत्र, ये कौन थे? बारह गोत्र थे। इनके मन में नफरत आई। आपकी छोटी सी गलती, आपका छोटा सा संसार की तरफ कदम उठाना आपके अंदर पाप ले आता है, श्राप। आप समझते हैं मेरे पास पैसा है, आप समझते हैं मेरे पास ताकत बढ़ रही है। याकूब समझ रहा था मेरे पास ताकत है, मेरे पास बारह बेटे हैं, पैसा है मेरे पास, लेकिन वो नहीं समझ रहा था कि वो कहां जा रहा है, परमेश्वर की योजना के गलत जा रहा है, अगेंस्ट जा रहा है। वो वो नहीं देख रहा था। उसकी बेटी, पवित्र बेटी, खूबसूरत बेटी का बलात्कार होता है। और उसके बाद उसके जब भाई आते हैं, शेकेम का राजकुमार आता है, और जो उसके भाई आते हैं शमौन, रूबेन, लेवी वगैरह सब लोग यहूदा आते हैं, और तब उनको पता लगता है कि हमारी बेटी के संग बलात्कार हुआ है, और तब वो आक्रोश में आ जाते हैं, नफरत में आ जाते हैं, लेकिन सब्र करते हैं और वो एक शर्त रखते हैं कि साहब ठीक है, आप शादी करना चाहते हैं, हम उनसे शादी करेंगे जिनका खतना हुआ है। ये चाल थी, ये चाल थी कि हम उनसे शादी करेंगे जिनका खतना हुआ है। शकेम जो कि राजकुमार था, जो कि दीना के प्यार में मोहित था, वो मान गया और उसने पूरे शकेम वालों को मना लिया कि ठीक है, हम अपना खतना कराएंगे और हम इनसे जुड़ जाएंगे, इनकी बहु बेटियां हमारी बहु बेटियां हो जाएंगी, इन, इनसे शादी करेंगे और इनसे व्यापार करेंगे। हालेलुया। लेकिन क्या होता है, आपको पता है खतने की रीति क्या होती है? जब खतरा सुन्नत होता है तो लहू बहता है और तीन दिन तक आदमी उठ नहीं सकता है। और जब तीन दिन तक आदमी उठ नहीं सकता, उस समय काफी कमजोर हो जाता है, काफी कमजोर हो जाता है वो। ये आज का माहौल नहीं है कि ऑपरेशन हुआ और उस समय था जब हाथों से खतना हुआ होता था। और ये लोग शकेम के जो लोग हैं, सब लोग खतना करा कर लेटे हुए थे, और शमौन और लेवी ने तलवार उठाई और इन सबको हाथ उतार कर दिया, सबको मार डाला।
Praise the Lord. आप सोचिए, क्या परमेश्वर ने हमको इसलिए चुना था? आपको पता है शमौन और लेवी ने सबको मार दिया तलवार उठाकर। किसने मारा? वो लेवी वंश जिसने व्यवस्था के बारे में बताया, वो लेवी वंश जिस लेवी वंश से आज हम लोग आते हैं, याजक, आराधक। एक गृह मूर्ति जो उनके घर में आई, एक, एक गृह देवता को उन्होंने अहमियत दी राहेल ने। आप समझ रहे हैं? एक गृह देवता को उसने अहमियत दी और देखिए किस तरीके से परमेश्वर को अहमियत ना देने की वजह से कैसा परिवार उजड़ गया, कैसा परिवार उजड़ गया। आइए पैंतीसवां, जेनेसिस पैंतीस एक से तीन पढ़िए। तब परमेश्वर ने याकूब को लताड़ा। तब परमेश्वर ने क्या कहा? दुनिया इकतीस, जेनेसिस thirty five one two three.
तब परमेश्वर ने याकूब से कहा, यहाँ से निकलकर बेतेल को जा और वहीं रह और वहाँ परमेश्वर के लिए वेदी बना, जिसने तुझे उस समय दर्शन दिया जब तू अपने भाई एसाव के डर से भाग भागा जाता था।
हाँ। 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 हाँ।
तब याकूब ने अपने घराने से और उन सबसे भी जो उसके संग थे कहा, तुम्हारे बीच में से जो देवता, जो पराये देवता है, उन्हें निकाल फेंको और अपने अपने को शुद्ध करो।
हाँ। हाँ। शुद्ध करो, अशुद्ध हो चुके हो तुम लोग पराये देवताओं को अपने पास रखकर। अब उसने एहसास किया, यानी कि अब तक जब तक वहाँ से आया था लाबान के पास से, अब तक गृह देवता उसको जानता था कि राहेल के पास गृह देवता हैं, वो गृह देवता के साथ रह रहा था। आप नहीं जानते परमेश्वर की, आज आपने वाचा बांधी है ना परमेश्वर से, प्रभु वो लिया आपने वाचा बांधी है, जो इस वाचा के अनुसार चलेंगे आशीष उसी को मिलेगा। बता रहा आप समझे कि आपने रोटी खा ली और दाखरस पी लिया और हो गया। नो मेरे भाई मेरी बहन, आप अगर उस आशीष, उस वाच, उस आशीष को पाना चाहते हैं, आपको उस वाचा में रहना पड़ेगा। ये वाचा ऐसी नहीं है। परमेश्वर कह रहा है कि मैंने याकूब के संग वाचा बांधी थी जब वो एसाव से डर गया था कि मैं तुझे छुड़ाऊँगा, लेकिन याकूब नहीं समझा। उन गृह देवताओं के साथ अपने प्यार के साथ, आप सोचिए कभी-कभी हमारा प्यार जिससे हम बहुत प्यार करते हैं वो हमें पाप की ओर लेके जाता है। राहेल का प्यार उसके सिर पर बैठा हुआ था। राहेल उसके सामने सिर्फ राहेल ही दिख रही थी।
कभी-कभी हम अपने बच्चों के लिए परमेश्वर के सामने कमजोर हो जाते हैं। कभी-कभी हम अपने बीवी के सामने, बीवी के लिए परमेश्वर के सामने कमजोर हो जाते हैं। कभी-कभी हम अपने धंधे के लिए परमेश्वर के सामने कमजोर हो जाते हैं। और उसका हश्र क्या होता है कि परमेश्वर आपसे दूर हो जाता है और आप, आप शैतान की गिरफ्त में आ जाते हैं। आप नहीं जानते हैं कि परमेश्वर का साथ होना आपको कितना बड़ा आशीष दे रहा है, आपको कितनी सिक्योर कर रहा है, कितना सिक्योर कर रहा है परमेश्वर का साथ आपको। आपका रिश्ता आपको दूर करता है परमेश्वर से, आपके गलत रिश्ते आपको दूर करते हैं परमेश्वर से। इसलिए उन गलत रिश्तों को ना कहने की हिम्मत करिए। एक मेरी प्रीचिंग है जो आप Youtube में, अ, आपको देख सकते हैं, अपने गलत रिश्तों को ना कहने की हिम्मत करो। हम नहीं कर सकते अपने गलत रिश्ते, रिश्ते आ गए। इजरायलीस क्यों मारे गए, क्यों 40 साल तक भटकते रहे जंगल में, सीनै सीनै जंगल में क्यों भटकते रहे आपको पता है? क्योंकि इजरायलीस के संग वो रिश्ते आ गए थे मिस्र से जो कुड़कुड़ाते थे, जो यीशु मसीह के, जो परमेश्वर के चुने हुए नहीं थे। अगर आप गिनती 11:5-6 पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा वो रिश्ते कौन थे। वो मिस्री थे जिन्होंने अपनी बेटियां दी थी इजरायलीस को, जिन्होंने अपने बेटे दिए थे। वो लोग भी आ गए थे मिस्र से निकलकर, और वो कुड़कुड़ा रहे थे। उनको हड्डी चाहिए थे, उनको मछली चाहिए थी, उनको प्याज चाहिए था, उनको लहसुन चाहिए था। हेलो, आपके रिश्तेदार, उनको पैसा चाहिए, उनको तेरी नौकरी चाहिए, उनको तेरी आत्मा नहीं चाहिए। आप कह रहे हैं मेरी आत्मा बच गई है, वो हंसेंगे। आप समझे, इनको आत्मा की वैल्यू नहीं है। जो बाहर भाई बहन हैं, जो आपके रिश्तेदार हैं, जो नहीं जानते प्रभु को, उनकी गलती नहीं है, लेकिन उनको आत्मा की वैल्यू नहीं है। लेकिन अगर आपको अपनी आत्मा की वैल्यू नहीं है मेरे भाई मेरी बहन, तो आप खतरे में हैं, आप खतरे में हैं। किस तरीके से याकूब ने अपनी शुद्धता को, अपने बच्चों की शुद्धता को, नफरत अपने परिवार में लेकर आया, खून खराबा अपने परिवार में लेकर आया। क्यों? क्योंकि वो राहेल के साथ चला गया और जिसके पास गृह देवता थे। अगर तेरी एक आंख तुझसे पाप कराए तो उसको निकाल दे, इससे अच्छा है कि पूरा शरीर तुझसे पाप कराए, तुझे नरक में जाने दे। हेलो, प्रेज द लॉर्ड।
और आखिरकार याकूब को बोलना पड़ा कि अपनी अपनी मूर्तियों को निकालो, अपने अपने गृह देवता को निकालो और अपने अपने आप को, अपने को शुद्ध करो। Praise the Lord. परमेश्वर की योजना आपके लिए क्या है? परमेश्वर आपको, परमेश्वर ने प्रभु भोज की रीति क्यों बनाई है? ताकि आप उसके आने तक उस जैसे रहें। क्यों आपको कहा गया कि ये मेरी याद में लिया करो? जब भी तुम प्रभु भोज लो, जब भी रोटी लो, जब भी तुम दाखरस लो, तो मेरी याद में लिया करो। यानी कि हमेशा आप उससे याद रखें, हमेशा हर पल आप उसे याद रखें कि वो आपके लिए मरा और मर के जिंदा हुआ है। कभी भी अपने से उसको अलग मत करिए। उसको याद करना बहुत जरूरी है मेरे भाई मेरी बहन। Praise the Lord. तो याकूब भी अपनी उस आंख से पाप कर रहा था जो कि उस आंख में क्या था? राहेल का प्यार था। वो अंधा हो गया था उसके प्यार के चक्कर में। याकूब अंधा हो चुका था उसके प्यार के, उसे सिर्फ राहेल दिखती थी और कुछ नहीं दिखता था। हालेलुया। तो आपकी अगर एक आंख पाप करती है तो आप उसे निकाल दीजिए। नहीं चाहिए मुझे वो प्यार, नहीं चाहिए मुझे वो स्वभाव, नहीं चाहिए मुझे ऐसी संगति जो मुझे परमेश्वर से दूर करे। नहीं चाहिए मुझे वो पैसा, नहीं चाहिए मुझे वो नौकरी, नहीं चाहिए मुझे वो धंधा जो मुझे परमेश्वर से दूर कर दे। नहीं चाहिए। कभी-कभी हमारा स्वभाव होता है इधर उधर की बातें करना, औरतों में देखा गया है, पड़ोसियों की बातों को सुनना, झगड़ों को सुनना, इधर उधर की बातें करना, बड़ा मजा आता है। इसकी बीवी ने वो किया, किसी को मार पड़ रही है बीवी को, आप बड़ा अच्छी तरह सुनते हैं उसको। आप क्या कर रहे हैं? आपका मनोरंजन नहीं हो रहा है, आप अपने अंदर पाप ला रहे हैं। आप उस समय अपने अंदर अपनी अशुद्धता को खो रहे हैं। आपको पता है, आप अपनी अशुद्धता को खो रहे हैं। आप इंजॉय कर रहे हैं। ये देखो पड़ोसन ने कल मुझसे बहुत ऊंची बात, ऊंची आवाज में बात की थी ना, आज देखो उसका पति मार रहा है। होना चाहिए, मरना चाहिए, इसको लगनी चाहिए। आप क्या ले रहे हैं? आपको नहीं पता कि आप क्या अपने अंदर ले रहे हैं। आप अपनी शुद्धता को अशुद्धता में बदल रहे हैं। क्या करना चाहिए आपको? घुटने टेक के प्रार्थना करनी चाहिए उस बहन के लिए, उस भाई के लिए, ताकि उसको आशीष मिले। Praise the Lord. क्योंकि Bible ने हमें क्यों चुना है? लोगों के लिए आशीष का कारण बनने के लिए। यूहन्ना बारह निकालिए, यूहन्ना बारह तीन से सात के बीच में यहूदा इस्करियोती के बारे में मैं आपको बताऊंगा।
यहूदा इस्करियोती किस तरीके से वो यीशु, देखिए उसके पास सबसे बड़ा पास्टर था। यहूदा इस्करियोती के पास सबसे बड़ा पास्टर था, सबसे अच्छा टीचर था, परमेश्वर का पुत्र था, लेकिन उसके बाद भी वो बच नहीं पाया। उसके बाद भी वो बच नहीं पाया। क्यों नहीं बच पाया? क्योंकि उसकी एक आंख जो उससे पाप कराती थी वो उसको निकाल नहीं पाया, निकाल नहीं पाया। उसकी एक आदत जो उससे पाप करती थी, पाप करवाती थी, वो निकाल नहीं पाया। वो आदत क्या थी? चोरी की। वो आदत क्या थी? लालच की। बहुत से मसीहों में लालच होता है। बहुत से मसीह आज भी चोरी करते हैं, मैं जानता हूं। बहुत से मसीह, और आप समझते हैं कि आप बड़े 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 विद्यमान हैं कि आप चोरी कर रहे हैं। प्रभु के घर में चोरी करते हैं, प्रभु के राज्य में चोरी करते हैं, दान दशांश में चोरी करते हैं, और आप समझते हैं कि हमारा कुछ नहीं हो रहा है, हमें कुछ नहीं मिल रहा, हमें कुछ नहीं हो रहा, हमारा तो चल ही रहा है। नहीं मेरे भाई, आप नहीं जानते। पढ़िए इसको, बारह तीन से सात।
तब मरियम ने जटामासी का आधा सेर बहुमूल्य इत्र लेकर यीशु के पाँवों पर डाला और अपने बालों से उसके पाँव पोंछे और इत्र की सुगंध से घर सुगंधित हो गया।
हम्म हाँ।
परंतु उसके चेलों में से यहूदा इस्करियोती नामक एक चेला जो उसे पकड़वाने पर था, कहने लगा, यह इत्र तीन सौ दीनार में बेचकर कंगालों को क्यों न दिया गया?
हाँ। हाँ।
उसने यह बात इसलिए नहीं कही कि उसे कंगालों की चिंता थी, परंतु इसलिए कही कि वह चोर था और उसके पास उनकी थैली रहती थी।
हाँ। हाँ। Praise the Lord, hallelujah. क्योंकि वो क्या था? चोर था। कौन कह रहा है? यूहन्ना, जो उसका साथी था, यानी कि उसने ऑब्जर्व किया होगा कि वो क्या था? चोर था। वो परमेश्वर की थैली में हाथ डालता था, वो उस पैसे में हाथ डालता था। आज क्या होता है? क्यों वो यीशु मसीह के वचन को अंदर ग्रहण नहीं कर पाया? वो उन बारह चेलों के संग रहता था। यीशु मसीह ने उसके भी पैर धोए थे, पतरस के और यूहन्ना याकूब के पैर धोए तो यहूदा इस्करियोती के भी पैर धोए थे। क्यों नहीं वो एहसास यहूदा इस्करियोती के अंदर आया, वो प्रेम यीशु मसीह का उसके अंदर आया? क्यों? क्योंकि उसकी चोरी ने उसे कठोर बना दिया था। आप जब चोरी करते हैं परमेश्वर की, आप समझते हैं कि आप परमेश्वर से प्यार करते हैं? नहीं, आप अपना नुकसान कर रहे हैं, परमेश्वर का नुकसान नहीं कर रहे हैं।
आप जब दशांश रिलीज करते हैं ईमानदारी के संग, तो परमेश्वर का प्रेम आपके लिए बढ़ता है, आप में बढ़ता है। परमेश्वर का प्रेम आप में बढ़ता है जब आप ईमानदारी से रिलीज करते हैं, उसकी आज्ञाओं के अनुसार अपना दशांश जब रिलीज करते हैं। और जहां आप अपना दशांश दबाते हैं, जहां आपने दशांश की आप चोरी करते हैं, परमेश्वर का प्रेम कम होता है और आप कठोरता आपके अंदर आनी शुरू हो जाती है। आपको पता नहीं लगता, आप आहिस्ता आहिस्ता कठोर हो रहे हैं। आप समझ रहे हैं कि पिछले महीने में नहीं दिया तो क्या हुआ, चल तो रहा है। छह महीने से मैं नहीं दे रहा हूं, सात महीने से आठ महीने से नहीं दे रहा हूं, क्या हो रहा है, मेरा तो बिजनेस चल ही रहा है। लेकिन आपको नहीं पता मेरे भाई, आप कितना बड़ा नुकसान उठा रहे हैं। आपकी कठोरता बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, और आप प्रभु से दूर हो रहे हैं। आपको नहीं पता, आपको नहीं पता, इसलिए वो वचन आपके जीवन में काम नहीं कर पा रहे हैं। आप उस आशीष को खो रहे हैं और बहुत बड़ी आशीष को खो रहे हैं। हग्गै एक और तीन चार, एक का तीन और चार निकालिए। हग्गै एक चार से छह पढ़िए। क्यों नहीं हो रहा है? हम बड़ी घमंड से, हम बड़ी बुद्धिमानी से छुपा लेते हैं, लेकिन आपको नहीं पता आप कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। दशांश क्या है? अपने समर्पण को परमेश्वर के सामने लाना, अपने प्रेम को परमेश्वर के सामने लाना। आप नहीं जानते हैं, दिक्कतें हर एक के पास आती हैं। हजार में से सौ रुपए निकालना बहुत मुश्किल होता है, जब राशन भी आना है, सब कुछ आना है। दस हजार में से एक हजार निकालना मुश्किल होता है जब खर्चे हों, जब लॉकडाउन हो। लेकिन ऐसे में जब आप निकालेंगे तो आपका प्रेम जो परमेश्वर के लिए है, आपका जो समर्पण है, उसमें बढ़ोतरी होगी। आपकी शक्ति जो अंदरूनी है वो बढ़ेगा, आपका अंदरूनी मनुष्यत्व बढ़ेगा। परमेश्वर ने हमें क्यों चुना है? ताकि हमारा अंदरूनी मनुष्यत्व बढ़े। हमारे बाहरी मनुष्य के को बढ़ाने के लिए नहीं परमेश्वर ने हमको चुना है। उद्धार हमारा किसका हुआ? आत्मा का, शरीर का नहीं हुआ है। और हम एक छोटी सी बात नहीं समझते, हम खा पी कर फेंक देते हैं। हजार रुपए का खाना खा लेंगे, चाय पी लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, लेकिन परमेश्वर के राज में ईमानदारी के साथ बोने में हम बुद्धि लगाते हैं अपनी, और यही हम मात खा जाते हैं। मैं आपको चैलेंज करता हूं, आपको कोई फायदा नहीं, आपका नुकसान ही नुकसान है। आज नहीं तो कल करके देख लीजिएगा, करके देख लीजिएगा। अचानक ऐसा आएगा कि आप हड़बड़ा जाएंगे और सब कुछ आप हिल जाएंगे। हुआ क्या? क्योंकि वो बाड़ा का जो आशीष है, जो सुरक्षा का बाड़ा है, वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है, कम हो रहा है, और आपको दिख नहीं रहा है।
दिख नहीं रहा। आपको दिख रहा है वो पैसे बचे हुए जो मैंने आज बचा लिए हैं। आपको लग रहा है कि अरे मैं तो ये पैसा, अब मैंने ये भी ले लिया, वो भी ले लिया, ये भी ले लिया। अरे मेरे भाई नहीं, आप नहीं जानते अंधकार की शक्तियों को। जिस दिन परमेश्वर का बाड़ा आपके ऊपर से हट गया ना, शैतान एक ही वक्त में आप देखिएगा, आप सोच नहीं सकते क्या हो जाएगा। परमेश्वर यही नहीं कहता कि सारे भंडार मेरे, मेरे चर्च में लेकर आओ, मेरे घर में लेकर आओ। स्वर्ग की आशीषों को खोलने का वो घमंड करता है, वादा देता है आपको। वो यूं ही नहीं बोल रहा है, वो इसलिए बोल रहा है हगे के लोगों को। हगे, हगे का जो है भविष्यवक्ता, वो क्या बोल रहा है?
तुमने बहुत बोया परंतु थोड़ा काटा।
तुमने बहुत बोया, तुम बो रहे हो, बहुत सालों से बो रहे हो, लेकिन काटा तुमने बहुत कम। आगे,
तुम खाते हो परंतु पेट नहीं भरता।
हाँ हाँ आगे,
तुम पीते हो परंतु प्यास नहीं बुझती।
हम्म
तुम कपड़े पहनते हो परंतु गरमाते नहीं।
हम्म
और जो मजदूरी कमाता है वह अपनी मजदूरी की कमाई को छेद वाली थैली में रखता है।
आपकी आपकी जो घर, आपकी जो छे, आपकी जो जेबें हैं उसमें छेद है, आप नहीं समझ रहे हैं। क्यों कहा हगे नहीं है, पता आपको? इसका थोड़ा सा मैं आपको इतिहास बता दूं। बेबीलोन से तकरीबन पचास हजार यहूदियों को छोड़ा गया था। जब यहूदा से यहूदियों को बेबीलोन लेके गया, उस समय डैनियल और एजेकियल था नबी जो उनको बता रहा था। और राजा क्रूस के समय में पचास हजार कैदियों को छोड़ा गया। किस लिए छोड़ा गया? ताकि यरूशलेम में आकर यरूशलेम का दीवार बनाएं, उस शहर की दीवार बनाएं। लेकिन जब वो पचास हजार लोग आए और जैसे ही उन्होंने दीवार बनानी शुरू की तो वहां पर सामरिया के लोग आ गए। और सामरिया के जो लोग थे वो यहूदियों को पसंद नहीं करते थे, उन्होंने उसको रोका, दीवार बनाने से उनको रोका और वो रुक गए। दीवार बनाने से रुक गए। और हुआ क्या, वो दीवार बनाने से तो रुक गए, यरूशलेम की दीवार उस की बनाने से रुक गए, लेकिन अपने घर बनाने शुरू कर दिए उन्होंने। पंद्रह साल तक वो रुके रहे। हगै नबी को परमेश्वर ने भेजा, उसको बोला कि तुम खाते तो बहुत है, तुम अपना मकान बना रहे हो, मेरा मकान नहीं बना रहे हो। तीसरा पढ़ो बेटे, इसका तीसरा ही।
फिर यहोवा का यह वचन हागे भविष्यवक्ता के द्वारा पहुंचा, क्या तुम्हारे लिए अपने छत वाले घरों में रहने का समय है, जबकि यह भवन उजाड़ पड़ा है?
हाँ हाँ हाँ, तुम अपने घर बना रहे हो और मेरा घर नहीं बना रहे हो, इसलिए तुम्हारी जेब में छेद है। इसलिए तुम खाते तो है लेकिन तुम्हारा पेट नहीं भरता, इसलिए तुम पीते तो हो लेकिन तुम्हारी प्यास नहीं बुझती। प्यास और कमाना और लेना और लेना। अरे नहीं भाई, ये दुनियावी चीजें आपको राहत नहीं देंगी। परमेश्वर है जो, अगर आपकी सुरक्षा नहीं है परमेश्वर, मेरे भाई आप खतरे में, बहुत खतरे में हैं। इसलिए परमेश्वर के घर में चोरी मत करिए, कभी भी मत करिए, मैं आपको चेतावनी दे रहा हूं, सोचिए भी मत। आप बहुत बड़ा नुकसान उठा रहे हैं। आप आहिस्ता आहिस्ता कठोर होते जाते हैं। जिस तरीके से आप चोरी करते हैं ना, आपके अंदर कठोरता आती है। फिर आप प्रभु घर में नहीं जाते, फिर आप प्रभु के वचनों को नहीं समझने, नहीं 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 अभी प्रभु के नहीं नहीं ठीक है, अब जाते ठीक है, हो गया। एक बार सुबह उठे प्रार्थना करें, हाँ प्रभु यीशु मसीह हमको आशीष दे, हो, हो गया हो गया बस बस हो गया, हो गया। फिर आप आहिस्ता आहिस्ता दूसरे धर्मों में जाते हैं, फिर आप दूसरे दूसरे उसमें पैसा आ गया, अभी पैसे की ताकत आपको बोल रही है, और आहिस्ता आहिस्ता परमेश्वर से दूर हो जाते हैं। और एक दिन ऐसा आता है जो शैतान अपना खेल खेलता है और उस समय परमेश्वर आपके साथ नहीं होता है। उस समय आप परमेश्वर को बुलाते हैं, बिलखते हैं, उस समय आप परमेश्वर को नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि आपने परमेश्वर की अवज्ञा की। इसलिए आपकी अगर एक आंख पाप कराए, उस आंख को निकाल के फेंक दीजिए। इससे ज्यादा अच्छा है कि आपका पूरा शरीर नापाक हो जाए और नरक में चला जाए। क्या लिखा हुआ है? नरक में चला जाए। अगर आप परमेश्वर की इच्छा पर, परमेश्वर के, परमेश्वर के अनुसार नहीं चलेंगे, अगर आप पाप में जिएंगे, नरक निश्चित है, लिखा हुआ है। Praise the Lord. मैं आपको कोई भी वचन डराने के लिए नहीं कह रहा हूं। आप मेरे इस परिवार के, मेरे, मेरे परिवार हैं, मेरी बहनें हैं, मेरे भाई हैं, मैं आपसे बहुत प्यार करता हूं। क्योंकि मेरा कोई भी भाई, कोई भी बहन नरक में ना जाए। आपको नहीं पता है यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाला है, बहुत जल्द, आप सोच नहीं सकते हैं। सब कुछ यहीं धरा रह जाएगा, सब कुछ। आप नहीं जानते परमेश्वर आपको क्या दे रहा है, आपको क्या देना चाहता है, आपको क्या, उसकी क्या योजनाएं आपके लिए, आप नहीं जानते हैं। इसलिए वो कह रहा है, यीशु मसीह कह रहा है, उसकी धार्मिकता के अनुसार वो कह रहा है कि अगर तेरे शरीर की आंख तुझसे पाप कराए तो इससे अच्छा है कि तू काना बनकर जिए। अगर तेरा दाहिना हाथ तुझसे पाप कराए तो अच्छा है कि तू लूला लंगड़ा, लूला बनकर जिए, इससे कि ताकि तेरा पूरा शरीर जो नाश ना हो। हेलो, शैतान हमारी आंख से, शैतान हमारी आंख में लालच ले आता है, घमंड ले आता है। बड़ा अच्छा लगता है। हम कहते हैं हमारी सिक्योरिटी हमारा पैसा है जो हमारे पास है। नहीं भाई है, आप गलत सोचते हैं। हमारी सुरक्षा हमारा पिता है।
और वही है, वही सत्य है। इसको झुटलाइए मत और ईमानदार बनिए प्रभु के लिए, प्रभु के घर के लिए ईमानदार बनिए। मैं आपको सच कह रहा हूं। आप लोग तो कोई धंधा उंधा करते भी होंगे, नौकरी करते हैं। मैं तो कोई नौकरी नहीं करता हूं, कोई धंधा नहीं करता हूं, और मुझे परमेश्वर ने आज तक भूखा नहीं सुलाया। ईमानदारी के संग चलता हूं, पूरी ईमानदारी के संग। चर्च से पैसा नहीं लेता हूं, लेकिन जहां से भी आशीष मिलता है उसका दशांश चर्च में देता हूं। आप करके देखिए, आप नहीं जानते हैं कि आप परमेश्वर के सामर्थ्य को अपने जीवन में महसूस, जीवित आपके साथ चलता हुआ देखेंगे। आप नहीं जानते हैं, आप बहुत बड़ी गलती करते हैं, बहुत बड़ी गलती करते हैं मेरे भाई, आप नहीं जानते हैं। प्लीज अपनी जेबों को सिल लीजिए, अपनी जे-, जेबों में जो छेद है उसको होने मत दीजिए, छेद नहीं। परमेश्वर का आशीष हमें मिला है, अंतिम समय है, परमेश्वर को पहला स्थान दीजिए, परमेश्वर के चरणों में आइए। और कोई भी अपने अंदर से, अपने शरीर के अंगों के द्वारा भी कोई भी पाप अपने जीवन में होने मत दीजिए। Hallelujah, praise the Lord. आज का वचन आपको अच्छा लगा? मैं विश्वास करता हूं आज के वचन ने आपको झंझोड़ा होगा, झंझोड़ा होगा। मैं प्लीज चाहता हूं, इसमें कोई शर्म नहीं है। देखिए, हम लोग रोज सीखते हैं। इसमें अगर हम गलती कर रहे हैं, हमें अगर आज सुधरने का मौका, ये वचन आज हमें अगर सुधारता है, धन्यवाद परमेश्वर का। स्वीकारिए, ग्रहण कीजिए, ताकि हम सुधर जाएं। एक बार यीशु आ गया तब आपको मौका नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। तब आप कहेंगे जैसे नूह का जहाज बन गया था और नूह अंदर चला गया, और जैसे ही बारिश आनी शुरू हुई लोगों ने चिल्लाना शुरू किया, अरे नूह हमें बचा ले। परमेश्वर ने बाहर से दरवाजा बंद कर दिया। नहीं होगा, अभी मौका है। ये छोटी छोटी जो लालच है ना, ये छोटा छोटा जो हमारा स्वार्थ है, निकाल के फेंक दीजिए। अरे जो उसकी पवित्रता हमें मिली है, इससे बड़ी दौलत और कोई नहीं है। विश्वास करिए, मेरा पिता आपको भूखा नहीं होने देगा, आपको खिलाएगा रोटी। विश्वास करिए, लेकिन ईमानदारी के संग उसके राज्य में चलिए, अद्भुत आशीष मिलेगा। हालेलुया। मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा है। प्रभु आपको बहुत बहुत आशीष दे। बोलिए यीशु मसीह की।